Hello friends, so welcome to Panacea of Librarians classes. I hope you all are well. तो आज का जो हमारा टॉपिक है वो है LIBRARY NETWORK. तो देखिए, LIBRARY NETWORK का ऑब्जेक्टिव क्या है, क्यों हम लोग को लाइब्रेरी में नेटवर्किंग सिस्टम का ज़रूरत पड़ता है, हम लोग उसको देखें। लाइब्रेरी में अगर हमारा नेटवर्किंग सिस्टम होगा तो उससे एक लाइब्रेरी से दूसरी लाइब्रेरी क्या इंटर लाइब्रेरी कोऑपरेशन कर सकती है, मतलब कि एक लाइब्रेरी दूसरी लाइब्रेरी को वो कनेक्ट कर सकती है, एक दूसरे को कॉपरेट कर सकती है। इससे क्या होगा, LIBRARY NETWORK से इंटर लाइब्रेरी कॉपरेशन इंक्रीज होगा। इसलिए एक्सचेंज बिब्लियोग्राफिक रिकॉर्ड, हम लोग ईजिली बिब्लियोग्राफिक रिकॉर्ड्स एक्सचेंज कर सकते हैं। स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स जो होता है हमारे नेटवर्क को चलाने के लिए वो होना चाहिए। Documentary document delivery system to member library, जो भी मेंबर लाइब्रेरी उसमें डॉक्यूमेंट डिलीवरी सर्विस क्या हो जाएगा, इंक्रीज हो जाएगा। Library network system, libraries can work in hierarchical way, मतलब कि एक अगर लाइब्रेरी में नेटवर्क सिस्टम होगा तो एक मेन लाइब्रेरी अपने से छोटे-छोटे लाइब्रेरीज को कनेक्ट करके आपस में वर्क कर सकती है। डिजिटाइजेशन प्रोजेक्ट्स पे डेवलपमेंट हो सकता है। एक मेंबर लाइब्रेरी और यूज़र्स के बीच ईजिली कम्युनिकेशन हो सकता है। फिर provide training to member of library staff of participating libraries for effective use of libraries. हम लोग को क्या करना होगा कि जो भी लाइब्रेरी के स्टाफ के जो मेंबर्स हैं उनको लाइब्रेरीज में इफ़ेक्टिवली वर्क करने के लिए क्या करना पड़ेगा, ट्रेनिंग भी हम लोग आराम से दे सकते हैं। जैसे हम लोग कोहा वगैरह सब सीखते हैं, डी स्पेस, बहुत सारे हम लोग नेटवर्क सॉफ्टवेयर के बारे में भी हम लोग स्टडी करते हैं ताकि जब हम लोग कल को लाइब्रेरियन बने तो काफ़ी अच्छा हम लोग लाइब्रेरी में वर्क कर सकें, लाइब्रेरी को नए नए सिस्टम से अपग्रेड करके नए नए सिस्टम से यूज़र को कनेक्ट कर सकें। तो हम लोग LIBRARY NETWORK के ज़रिए अलग-अलग अपने स्टाफ्स को भी क्या कर सकते हैं, ट्रेनिंग दे सकते हैं। अब देखिए, हम लोग यूनियन कैटलॉग्स बना सकते हैं, यूज़र पार्टिसिपेशन क्या हो जाएगा, इंक्रीज़ होगा। अगर जितना भी जितनी भी लाइब्रेरी अगर वो डिजिटल डिजिटल ही कनेक्टेड हो जाएँगी तो यूज़र का पार्टिसिपेशन भी क्या हो जाएगा, काफ़ी ज़्यादा ईजी हो जाएगा। क्योंकि कोई भी यूज़र को इतना ईज़िली नहीं होता है कि वो लाइब्रेरी में जाके ही बुक को पता कर सके। अगर उसको ऑनलाइन ही पता चल जाएगा तो उसको जाने में भी ठीक रहेगा, मतलब टाइम का सेविंग होगा। इसीलिए आजकल के टाइम पे बहुत ज़्यादा इंपॉर्टेंट है कि हर एक लाइब्रेरी अपना सारा डाटा को क्या करे, ऑनलाइन प्रोवाइड करे, ताकि यूज़र ज़्यादा से ज़्यादा पार्टिसिपेट हो। इसलिए हम लोग को LIBRARY NETWORK की काफ़ी ज़्यादा ज़रूरत है। अब देखिए, कुछ लाइब्रेरी के नेटवर्क के करेक्टरिस्टिक्स हैं, जैसे किस टाइप का LIBRARY NETWORK होना चाहिए। पहले तो हर एक मेंबर को इक्वल अपॉर्चुनिटी मिलना चाहिए ताकि वो एक्सेस कर पाए। स्टैंडर्ड प्रोटोकॉल्स का, स्टैंडर्ड्स और प्रोटोकॉल्स का हम लोग को यूज़ करना चाहिए। लाइब्रेरी का सर्विस का ब्रॉड रेंज होना चाहिए। लाइब्रेरी जो भी नेटवर्क इकोनॉमिक हो, ये नहीं कि हम लोग को उसको डिजिटल करने में इतना ज़्यादा खर्चा हो रहा है, उतना तो लाइब्रेरी का वर्थ भी नहीं है, तो वो नुकसान में चला जाएगा। इंटरनेशनल रीच होना चाहिए, मतलब लाइब्रेरी का नेटवर्क कितना होना चाहिए कि इंटरनेशनली जो लाइब्रेरी है उससे भी हम कनेक्ट कर सकते हैं। लाइब्रेरी जो है ना, जो नेटवर्क जितना भी होता है वो सेंट्रलाइज्ड होता है, मतलब कि एक जो मेन होती है वहाँ से कनेक्टेड होती है, उसके बाद बाकी सारे कनेक्टेड होते हैं। ठीक है, तो ये है पूरा लाइब्रेरी नेटवर्क के ऑब्जेक्टिव्स। अब देखिए, कुछ मेट्रोपॉलिटन एरियाज़ में नेटवर्क चलते हैं, वो सब देखिए। पहला तो कैलिबनेट, डेलनेट, एडिनेट, पूनेट, बोनेट, फिर माइलिबनेट, ये सब हम लोगों ने पढ़ा होगा। वो सब क्या मेट्रोपॉलिटन एरिया के में जो नेटवर्क चलते हैं उन सब के टाइप्स हैं। कुछ नेशनल LIBRARY NETWORK है, जैसे इन इंडिया में इन्फ्लिबनेट चलता है, चाइना में कैलिस चलता है जिसका नाम है China academic library information system. International library network में आपका क्या आएगा, ओ सी एल सी। अब देखिए, अब हम लोगों ने इसी में हम लोग को कंप्यूटर का जो टोपोलॉजी सिस्टम है वो भी हम लोग को पढ़ लेना है। टोपोलॉजी से भी बहुत ज़्यादा क्वेश्चंस आते हैं, यूजीसी में आ रखा है, मैं आपको बताऊँ कि किस टाइप का क्वेश्चन आता है यूजीसी में टोपोलॉजी से, तो वो देखिए। पहला क्या होता है कि टोपोलॉजी का मतलब क्या होता है, एक कंप्यूटर ए जो दूसरे कंप्यूटर से कनेक्टेड होता है कम्युनिकेशन मीडियम के लिए, हम लोग उसी को क्या बोलेंगे, टोपोलॉजी। मतलब हम लोग एक कंप्यूटर को दूसरे कंप्यूटर से किस टाइप से कनेक्ट कर रहे हैं, उनका किस तरीके का अरेंजमेंट है कंप्यूटर सिस्टम को, वही हमारा टोपोलॉजी कहलाता है। इसमें हमारे छः टाइप्स हम लोग पढ़ेंगे, bus ring, bus topology, ring topology, star topology, mesh topology, hybrid topology और ट्री टोपोलॉजी। बस टोपोलॉजी में क्या होगा, एक सिंगल तार रहेगा, एक सिंगल कनेक्शन रहेगा केबल का, और उससे हम लोग यहाँ कंप्यूटर कनेक्ट किए, यहाँ कंप्यूटर किए, वहाँ कंप्यूटर कनेक्ट किए, मतलब एक सिंगल वायर से हम बहुत सारे कंप्यूटर्स को कनेक्ट कर रहे हैं। ये हमारा बस टोपोलॉजी होगा। इस बहुत ही कम खर्चे पे हो जाता है, इसमें बस ओनली हमको सिंगल वायर चाहिए होता है। अब देखिए नेक्स्ट, ये तो हमने देख लिया। अब देखिए रिंग टोपोलॉजी क्या होता है, एक टोपोलॉजी को हम एक कंप्यूटर सिस्टम को हम दूसरे कंप्यूटर से as a ring type use करें, मतलब एक कंप्यूटर उसके बगल वाले कंप्यूटर से कनेक्टेड होगा, दूसरे दूसरे उसके एडजेसेंट कंप्यूटर से कनेक्टेड होगा, वो क्या हो जाएगा, रिंग टोपोलॉजी। इसमें क्या होता है, ट्रांसमिशन ऑफ डाटा काफ़ी ज़्यादा फास्ट होता है। अब देखिए स्टार टोपोलॉजी में क्या होगा, स्टार टोपोलॉजी में हम लोग को एक हब चाहिए, एक सेंट्रल हब चाहिए, इस जिससे क्या होगा, इस हब में हम इंफॉर्मेशन सेंड करेंगे, उसके बाद ही क्या होगा, बाकी सारे कंप्यूटर्स में इंफॉर्मेशन जाएगा। बहुत बार स्टार टोपोलॉजी से यूजीसी में क्वेश्चन आ चुका है कि ऐसा कौन सा टोपोलॉजी सिस्टम है जिसमें आपको हब का ज़रूरत पड़ता है, तो स्टार टोपोलॉजी। तो याद रखिएगा हब का, हब के नीड से कौन कौन से जो कंप्यूटर सिस्टम चलता है वो कौन सा है, स्टार टोपोलॉजी। इससे हमको एक हब चाहिए होता है, वही उसमें हम इंफॉर्मेशन सेंड करते हैं और उसके बाद सारे कंप्यूटर में हब के द्वारा इंफॉर्मेशन जाता है। अब देखिए हब मैश टोपोलॉजी में क्या है, हर एक कंप्यूटर एक दूसरे से कनेक्टेड है। देखिए ये कंप्यूटर इससे कनेक्टेड, इससे कनेक्टेड, इससे कनेक्टेड, फिर ये इससे भी कनेक्टेड, इससे भी कनेक्टेड, इससे भी कनेक्टेड। मतलब मैश टोपोलॉजी में क्या होगा कि सारा कंप्यूटर एक दूसरे से पर्सनली भी कनेक्टेड है। इसमें हम लोग क्या कर सकते हैं, प्राइवेट मैसेज सेंड कर सकते हैं। एक कंप्यूटर इसको प्राइवेटली कोई भी मैसेज सेंड कर सकता है। तो मतलब एक कंप्यूटर दूसरे से कनेक्टेड है, सभी कंप्यूटर एक दूसरे से कनेक्टेड है। ये हमारा मैश टोपोलॉजी है। इसमें क्या होगा कि अगर कोई भी इंटायर टोपोलॉजी क्या होगा, कभी भी फेल नहीं होगा अगर सिंगल डिवाइस भी वर्क नहीं कर रहा है। जैसे रिंग टोपोलॉजी में हमने देखा था, एक इसमें क्या होता था कि अगर कोई एक कंप्यूटर फेल है तो मैसेज ट्रांजेक्शन बंद हो जाएगा, ट्रांसमिशन बंद हो जाएगा और पूरा टोपोलॉजी ख़राब हो जाएगा। लेकिन वही मैश टोपोलॉजी में ऐसा कुछ भी नहीं होता है।
हाइब्रिड टोपोलॉजी में क्या होता है? हाइब्रिड टोपोलॉजी में ये होगा कि कोई भी दो सिस्टम को हम क्या कर रहे हैं, एक साथ ही बना दिया तो अगर हम बस स्टार या तो रिंग और बस को एक साथ मैच कर दे तो वो क्या हो जाएगा, हाइब्रिड मतलब कोई भी दो टोपोलॉजी सिस्टम को जब हम एक साथ मिला दे, कोई भी दो या दो से ज़्यादा, तो वो हमारा हाइब्रिड टोपोलॉजी होगा। अब देखिए ट्री टोपोलॉजी क्या होता है। ट्री टोपोलॉजी का मतलब होता है बस टोपोलॉजी और स्टार टोपोलॉजी को मिला दे तो ट्री टोपोलॉजी होगा। हाइब्रिड टोपोलॉजी में बस और स्टार फिक्स नहीं होता, कोई भी टोपोलॉजी को आप मिला के एक से ज़्यादा जो भी टोपोलॉजीज को यूज़ करके सिस्टम बना दे वो हाइब्रिड टोपोलॉजी। लेकिन ट्री टोपोलॉजी में बस और स्टार को मिला के ही जो बनेगा वो आपका ट्री टोपोलॉजी कहलाएगा। ये भी क्वेश्चन आ चुका है यूजीसी नेट में ट्री टोपोलॉजी के बारे में। ऑप्शन रहेगा बस टोपोलॉजी, स्टार टोपोलॉजी या बस टोपोलॉजी, रिंग टोपोलॉजी, इस तरह करके ए ऑप्शन बी ऑप्शन आपको बताना होगा। तो ट्री टोपोलॉजी याद रखना है, बस और स्टार से ट्री टोपोलॉजी। देखिए ये आपका सिंगल वायर है, यहाँ से कंप्यूटर कनेक्टेड है, बाकी आपका स्टार टोपोलॉजी से ये मेन हब से बाकी कंप्यूटर्स कनेक्टेड है। तो ये समझ आ गया। स्टार टोपोलॉजी में हब का सिस्टम समझ आ गया। बस टोपोलॉजी में एक सिंगल वायर से कंप्यूटर कनेक्टेड होते हैं। Star topology, hybrid topology, mesh topology, ring topology, सारे टोपोलॉजी समझ आ गए। ये सब कंप्यूटर को कंप्यूटर को किस तरीके से कनेक्ट करने का सिस्टम है ये सारा है। तो ये आपको टोपोलॉजीज भी समझ आ गई। अब देखिए कुछ नेटवर्क सिस्टम है, कब इस्टेब्लिश हुआ है, किसके द्वारा सपोर्ट किया जाता है, ये भी क्वेश्चंस आते हैं। देखिए 1977 में नीसनेट आया जिसको एनआईसी सपोर्ट करती है। 1986 में कैलिबनेट कोलकाता LIBRARY NETWORK, इसको निशाट सपोर्ट करता है। 1988 में इन्फ्लिबनेट, इसको यूजीसी सपोर्ट करता है। 1992 में डेलनेट, जिसको निषाद सपोर्ट करता है। 1993 में एडिनेट अहमदाबाद LIBRARY NETWORK, इसको भी निषाद सपोर्ट करता है। 1993 में मैलिबनेट मद्रास LIBRARY NETWORK तब कहते थे, लेकिन अब मद्रास को चेन्नई बोला जाता है, इसको कौन सपोर्ट करता है? इंसडॉक। 1994 में माइलिबनेट मैसूर LIBRARY NETWORK, इसको निषाद सपोर्ट करता है। 1995 में बालनेट, इसको भी निषाद सपोर्ट करता है। तो ये सपोर्टिंग सिस्टम वाला क्वेश्चन आता है कि एडीनेट को कौन सपोर्ट करता है, डेलनेट को कौन सपोर्ट करता है, ये क्वेश्चन आता है, तो इसको याद रखिएगा। अब देखिए ये भी हमने देख लिया। अब देखिए लाइब्रेरी कंसोर्टिया, लैब कंसोर्टिया का मतलब क्या होता है? बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशंस मिलके मिल जाते हैं, जब जब एक से ज़्यादा ऑर्गेनाइजेशन मिल जाते हैं और उसको और उसमें उसके बाद रिसोर्स को शेयर करते हैं, उसको हम क्या बोलते हैं? कंसोर्टिया बोलते हैं। तो कुछ लाइब्रेरी कंसोर्टिया है इंडिया के, जिसका नाम क्या है? IndSat, FORSA, UGC Infonet, C S I R consortia, HALNET, I M consortia. IndSat का फुल फॉर्म क्या है? Indian National Digital Library in Engineering Science and Technology. FORSA का फुल फॉर्म क्या है? Forum for Research Sharing in Astronomy. HALNET का फुल फॉर्म क्या है? Health Science Library Information Network. C S I R E journal को रीनेम कर दिया गया है, जिसका नाम है N K R C National Knowledge Resource Centre. ठीक है, तो ये था library consortia in India. Consortia का मतलब आप लोग समझ चुके हैं। अब देखिए एक और है CERA, consortium for e resources in agriculture. अब देखिए कुछ लाइब्रेरी कंसोर्टिया हैं इंटरनेशनल के, जिस पहला है सी आर एल आई, जिसका फुल फॉर्म है consortium of academic and research library in Illinois, SANLiC South African National Library Information Consortium, CURL consortium of university research libraries, E I F L electronic information for libraries, I C O L C international coalition of library consortia. कुछ LIBRARY NETWORK है जो इंटरनेशनल वर्क करते हैं। सबसे पहला तो O C L C. O C L C के बारे में मैंने एक डिटेल लेक्चर लिया, स्टडी कर लीजिएगा। ओ सी एल सी काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट टॉपिक है, इसके एक्टिविटी, सर्विसेज, कब इस्टेब्लिशमेंट, इसका हेडक्वार्टर, ये सब पूछा जाता है। R L G research libraries group, J I S C joint information system committee, JANET joint academic library, CALIS China academic library information system, ये सारे लाइब्रेरी के ऐसे नेटवर्क है जो इंटरनेशनली वर्क करते हैं। अब देखिए अगर आपसे पूछा जाए कि जोरम क्या होता है, तो जोरम एक रिपोजिटरी सॉफ्टवेयर है। ये क्या है, मॉडिफा मॉडिफिकेशन टाइप है डी स्पेस को, मतलब डी स्पेस को, डी स्पेस के जगह पे एक और रिपोजिटरी सॉफ्टवेयर बनाया जा चुका है जो कि क्या करेगा, डी स्पेस को रिप्लेस करेगा। उसका क्या नाम है, जोरम। ये भी बहुत बार पूछा जा चुका है। तो ये सारे टॉपिक आज हम लोगों ने LIBRARY NETWORK पढ़ा। I hope आपको पूरा समझ आएगा। बार रिवाइज करते हैं। सबसे पहले हम लोगों ने LIBRARY NETWORK का ऑब्जेक्टिव्स देखा, उसके बाद हम लोगों ने उसके कैरेक्टरिस्टिक्स को देखा, फिर उसके बाद हम लोगों ने सारे टोपोलॉजीज़ पढ़े, बहुत बार पूछा जाता है। हम लोगों ने सारे टोपोलॉजीज़ देखे, उसके बाद रिंग टोपोलॉजीज़ देखा, फिर हम लोगों ने सारे नेटवर्क्स देखे, उसके सपोर्टेड सिस्टम को देखा, उसके बाद हम लोगों ने लाइब्रेरी कंसोर्टिया देखा जो कि इंडिया में वर्क करता है। कंसोर्टिया का मतलब समझा कि बहुत सारे ऑर्गेनाइजेशन आपस में मिलकर रिसोर्स को शेयर करते हैं, उसी को हम क्या बोलते हैं, कंसोर्टिया बोलते हैं। फिर हम लोगों ने कंसोर्टिया देखा जो कि इंटरनेशनली वर्क करते हैं। फिर हम लोगों ने लाइब्रेरी के नेटवर्क्स ऐसे देखे जो कि इंटरनेशनली वर्क करते हैं। फिर हमने समझा कि जोरम क्या है। तो ये था हमारा पूरा LIBRARY NETWORK का टॉपिक। I hope आप लोग को पूरा समझ आया होगा। तो thank you friends, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में। तब तक हंसते रहिएगा, पढ़ते रहिएगा और चैनल को लाइक शेयर सब्सक्राइब करना बिल्कुल मत भूलिएगा और मेरे टेलीग्राम चैनल से भी ज़रूर जुड़ जाइएगा। Thank you.